शारुख खान के करीबी दोस्त के निधन पर भावुक हुए शारुख खान उन्होंने लिखा तुम्हारी बहुत याद आईगी मेरे दोस्त आपको बता दे कि शारुख खान ने अपनी प्रडक्शन कमपनी रेट चिलीज के कलीग अभीजीत के निधन पर शोग जताया है 15 त में तेर रात शारुख खान ने सोशल मीडिया पर इमोशनल पोस्त लिखते हुए उन्हीं याद किया है शारुख के माने तो अभीजीत रेट चिलीज के साथ इसकी शुरुवात से ही जुड़े हुए थे शारुख ने ट्विटर पर लखा हमने फिल्में बनाना ड्रीम्स अनलिमिटेड के साथ शुरू किया था अभीजीत मेरा सबसे मजबूत सहयोगी था हमने कुछ अच्छा, कुछ बुरा काम किया लेकिन हमेशा माना की हम आगे बढ़ेंगे क्योंकि टीम में उसके जैसे स्ट्रॉंग सदस्यत है जो सब संभाल लेते थे तुम्हारी बहुत याद आएगी मेरे दोस्त वही रेट चिलीस के ओफिशल ट्विटर हैंडल ने भी ट्वीट कर लखा रेट चिलीस के सबसे पुराने सदस्यों में से एक अभीजीत की मौत ने हमारे दिल में कभी ना भरने वाली जगा छोड़ी है हम उन्हे और हमारे आसपास उनकी मौजूद्गी को हमेशा याद करेंगे उनकी आत्मा को शांती मिले उनके परिवार और दोस्तों के प्रती हमारी सच्ची सम्वेदना शारुख खान ने 1999 में अपने दोस्त और कलीग्स जुही चावला और अजीज मिर्जा के साथ ड्रीम्स अनलिमिटर की शिरुवात की थी इसके बैनर तले फिर भी दिले हिंदुस्तानी अशोका और चलते चलते बनाया गया 2003 में शारुख खान ने कमपनी को टेक ओवर किया और पतनी गौरी खान के साथ इसे रेच चिलीस में कंवर्ट कर दिया मैं हूना रेच चिलीस के बैनर तले बनी पहली फिल्म थी अपने पुराने सयोगी अभीजीत के निधन पर शारुख दुख में है अभीजीत के परिवार और दोस्तों के प्रती हमारी सची समवेदना